अध्याय 26 जब येशु ये सब बातें कह चुका तो अपने चेलों से कहने लगा तुम जानते हो कि दो दिन के बाद फसह का पर्व होगा और मनुश्य का पुत्र क्रूस पर चड़ाई जाने के लिए पकड़वाया जाएगा तब महायाजक और प्रजा के पुर्णिय काइफा नाम महायाजक के आंगन में इकठे हुए और आपस में विचार करने लगे कि येशु को चल से पकड़ कर मार डाले परंतुवे कहते थे कि पर्व के समय नहीं कहीं ऐसा ना हो के लोगों में बलवा मत जाए जब येशु बैत नियाह में शमावन कोड़ी के घर में था तो एक स्त्री संग मरमर के पात्र में बहु मोल इत्र लेकर उसके पास आई और जब वो भोजन करने बैठा था तो उसके सिर पर उंडेल दिया ये देखकर उसके चेले रिसियाए और कहने लगे इसका क्यों सत्यानाश किया गया ये तो अच्छे दाम पर विक कर कंगालों को बांटा जा सकता था ये जानकर हीशु ने उनसे कहा स्त्री को क्यों सताते हो उसने मेरे साथ भलाई की है कंगाल तुम्हारे साथ सदा रहते हैं परन्तु मैं तुम्हारे साथ सदेव ना रहूँगा उसने मेरी देह पर जो ये इत्र उंडेला है वो मेरे गाड़े जाने के लिए किया है मैं तुमसे सच कहता हूँ सारे जगत में जहां कहीं ये सुसमाचार प्रचार किया जाएगा वहां उसके इस काम का वरणन भी उसके स्मरण में किया जाएगा तब यहूदा इस क्रियोती नाम बारह चेलों में से एक ने महायाजकों के पास जाकर कहा यदी मैं उसे तुम्हारे हाथ पकडवा दूँ तो मुझे क्या दोगे उन्होंने उसे तीस जान्दी के सिक्के तॉल कर दे दिये और वो उसी समय से उसे पकडवाने का अफसर ढूणने लगा अखमीरी रोटी के पर्व के पहले दिन चेले यीशू के पास आकर पूछने लगे तु कहां चाहता है कि हम तेरे लिए फसर खाने की तयारी करें उसने कहा नगर में फुलाने के पास जाकर उससे कहो गुरू कहता है मेरा समय निकट है मैं अपने चेलों के साथ तेरे यहां पर्व मनाऊंगा सो चेलों ने यीशू की आग्या मानी और फसर तयार किया जब सांच हुई तो वो बारहों के साथ भोजन करने के लिए बैठा जब वे खा रहे थे तो उसने कहा मैं तुमसे सच कहता हूँ तुम मेंसे एक मुझे पकडवाएगा इस पर वे बहुत उदास हुए और हर एक उससे पूछने लगा हे गुरू क्या वो मैं हूँ उसने उत्तर दिया जिसने मेरे साथ थाली में हाथ डाला है वही मुझे पकडवाएगा मनुष्य का पुत्र तो जैसा उसके विशय में लिखा है जाता ही है परन्तु उस मनुष्य के लिए शोक है जिसके द्वारा मनुष्य का पुत्र पकडवाया जाता है यदि उस मनुष्य का जन ना होता तो उसके लिए भला होता तब उसके पकड़वाने वाले यहूदा ने कहा ए रब्भी क्या वो मैं हूँ उसने उससे कहा तू कह चुका जब वे खा रहे थे तो यीशु ने रोटी ली और आशिश मांग कर तोड़ी और चेलों को दे कर कहा लोग खाओ ये मेरी देह है फिर उसने कटोरा लेकर धन्यवाद किया और उन्हें दे कर कहा तुम सब इसमें से पियो क्योंकि ये वाचा का मेरा वो लोहू है जो बहुतों के लिए पापों की क्षमा के निमित बहाया जाता है मैं तुमसे कहता हूँ कि दाख का ये रस उस दिन तक कभी ना पियूँगा जब तक तुम्हारे साथ अपने पिता के राज्य में नया ना पियूँँ फिर वे भजन गाकर जैतून पहाड पर गए तब हीशु ने उनसे कहा तुम सब आज ही रात को मिरे विशय में ठोकर खाओगे क्योंकि लिखा है मैं चरवाहे को मारूंगा और जुंड की भेडें तितर बितर हो जाएंगी परन्तु मैं अपने जी उठने के बाद तुमसे पहले गलील को जाओंगा इस पर पतरस ने उससे कहा यदि सब तेरे विशय में ठोकर खाएं तो खाएं परन्तु मैं कभी भी ठोकर न खाऊंगा येशु ने उससे कहा मैं तुझ से सच कहता हूँ आज ही रात को मुर्गे के बांग देने से पहले तु तीन बार मुझसे मुकर जाएगा पतरस ने उससे कहा यदि मुझे तेरे साथ मरना भी हो तो भी मैं तुझ से कभी नम करूँगा ऐसा ही सब चेलों ने भी कहा तब हीशु अपने चेलों के साथ गत समनी नाम एक स्थान में आया और अपने चेलों से कहने लगा यहीं बैठे रहना जब तक की मैं वहाँ जाकर प्रार्थना करूँ और वो पतरस और जब्दी के दोनों पुत्रों को साथ ले गया और उदास और व्याकुल होने लगा तब उसने उनसे कहा मेरा जी बहुत उदास है यहां तक की मेरे प्राण निकला चाहते हैं तुम यही ठहरो और मेरे साथ जाकते रहो फिर वो थोड़ा और आगे बढ़कर मुझ के बल गिरा और यह प्रार्थना करने लगा हे मेरे पिता यदी हो सके तो ये कटोरा मुझ से डल जाए तो भी जैसा मैं चाहता हूं वैसा नहीं फिर चेलों के पास आकर उन्हें सोते पाया और पत्रस से कहा क्या तुम मेरे साथ एक घड़ी भी न जाग सके जागते रहो और प्रार्थना करते रहो कि तुम परिक्षा में न पड़ो आतमा थो तैयार है परन्तु शरीर दुरबल है फिर उसने दूसरी बार जाकर ये प्रार्थना की हे मेरे पिता यदि ये मेरे पिये बिना नहीं हट सकता तो तेरी इच्छा पूरी हो तब उसने आकर उन्हें फिर सोते पाया क्योंकि उनकी आँखें नीन से भरी थी और उन्हें छोड़कर फिर चला गया और वही बात फिर कहकर तीसरी बार प्रार्तना की तब उसने चेलों के पास आकर उनसे कहा अब सोते रहो और विश्राम करो देखो घड़ी आप आँची है और मनुष्य का पुत्र पापियों के हाथ पकड़वाया जाता है वो ये कहे ही रहा था कि देखो यहूदा जो बारहों में से एक था आया और उसके साथ महायाजकों और लोगों के पुर्णियों की और से बड़ी भीड तलवारें और लाठियां लिए हुए आई उसके पकड़वाने वाले ने उन्हें ये पता दिया था जिसको मैं चूम लूँ वही है उसे पकड़ लेना और तुरंत ये शू के पास आकर कहा हे रब्बी नमस्कार और उसको बहुत चूमा ये शू ने उससे कहा हे मित्र जिस काम के लिए तू आया है उसे कर ली तब उन्होंने पास आकर ये शू पर हाथ डाले और उसे पकड़ लिया और देखो ये शू के साथियों में से एक ने हाथ बढ़ा कर अपनी तलवार खीच ली और महायाजक के दास पर चला कर उसका कान उड़ा दिया तब ये शू ने उससे कहा अपनी तलवार काठी में रख ले क्योंकि जो तलवार चलाते हैं वे सब तलवार से नाश किये जाएंगे क्या तू नहीं समझता कि मैं अपने पिता से बिनती कर सकता हूँ और वो स्वर्ग दूतों की बारह पल्टन से अधिक मेरे पास अभी उपस्थित कर देगा परन्तु पवित्र शास्त्र की वे बातें कि ऐसा ही होना आवश्य हैं क्योंकर पूरी होगी उसी घड़ी येशू ने भीड से कहा क्या तुम तलवारे और लाठियां लेकर मुझे डाकू के समान पकड़ने के लिए निकले हो मैं हर दिन मंदिर में बैठकर उपदेश दिया करता था और तुमने मुझे नहीं पकड़ा परन्तु ये सब इसलिए हुआ है कि भविश्य द्वक्ताओं के वचन पूरे हूँ तब सब जेले उसे छोड़कर भाग गए और येशू के पकड़वाने वाले उसको काईफा नाम महायाजक के पास ले गए जहां शास्त्री और पुर्णिये इकठे हुए थे और पतरस दूर से उसके पीछे महायाजक के आंगन तक गया और भीतर जाकर अन्त देखने को प्यादों के साथ बैट गया महायाजक और सारी महासभा येशू को मार डालने के लिए उसके विरोध में जूटी गवाही की खोज में थे परन्तु बहुत से जूटे गवाहों के आने पर भी न पाई अन्त में दो जनों ने आकर कहा इसने कहा है मैं परमेश्वर के मंदर को ढ़ा सकता हूँ और उसे तीन दिन में बना सकता हूँ तब महायाजक ने खड़े होकर उससे कहा तू कोई उत्तर नहीं देता ये लोग तेरे विरोध में क्या गवाही देते हैं परन्तु यीशू चुप रहा महायाजक ने उससे कहा मैं तुझे जीवते परमेश्वर की शपत देता हूँ यदि तू परमेश्वर का पुत्र मसी है तो हम से कह दे यीशू ने उससे कहा तूने आप ही कह दिया वरन मैं तुमसे ये भी कहता हूँ कि अब से तुम मनुष्य के पुत्र को सर्व शक्ती मान की दाहिनी और बैठे और आकाश के बादलों पर आते देखोगे तब महायाजक ने अपने वस्त्र फाड़ कर कहा इसने परमिस्वर की निंदा की है अब हमें गवाहों का क्या प्रयोजन देखो तुमने अभी ये निंदा सुनी है तुम क्या समझते उन्होंने उत्तर दिया ये वद होने के योग्य है तब उन्होंने उसके मूँ पर थूका और उसे घूसे मारे और उन्हें थपड मार कर कहा ये मसी हमसे भविशवानी करके कहें किसने तुझे मारा और पत्रस बाहर आंगन में बैठा हुआ था कि एक लॉंडी ने उसके पास आकर कहा तू भी ये शुगलीनी के साथ था उसने सब के सामने ये कहकर इंकार किया और कहा उसने शपत खाकर फिर इंकार किया मैं उस मनुष्य को नहीं जानता थोड़ी देर के बाद जो वहां खड़े थे उन्होंने पत्रस के पास आकर उससे कहा तू भी उनमें से एक है क्योंकि तेरी बोली तेरा भेद खोल देती है तब वो धिकार देने और शपत खाने लगा मैं उस मनुष्य को नहीं जानता और तुरंत मुर्ग ने बाद दी तब पत्रस को येशु की कही हुई बात समरण आई कि मुर्ग के बाद देने से पहले तू तीन बार मेरा इंकार करेगा और वो बाहर जाकर फूट फूट कर रोने लगा